नमस्कार मैं हूँ आपके साथ एंशा नेशनल रूड़ो 24 पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस वक्त की खबर उत्तराखंड के चमॉली से सोनी नेगी ने फिर लिखी कई पिरकार की कविताएं खबर चमॉली से चमॉली जले के ताली मोहन खाल गाउ में जन्मी 21 वर्षिय सोनी नेगी ने फिर लिखी कई पिरकार की कविताएं हम बात कर रहे हैं कैसे गरीब घराने में जन्मी सोनी नेगी पुंडीर की जिस सोनी नेगी पुंडीर की अपने हाथों से लिखी हुई कविताएं पूरे चमॉली जिले में काफी मशूर है बता दे कि सोनी नेगी पुणिर के माता पिता का नाम सूर सिंग नेगी और माता का नाम भागीरती देवी है जिन गरीब माता पिता ने दिन रात मेहनत कर अपने इस होनहार बेटी को इस मुकाम पर पहुचाया कि जो बेटिया आज कल काफी चर्चाओं में है बता दे कि ना जाने कितनी कविताएं आज तक लिख चुकी है सोनी नेगी पुणिर वहीं आज पूरे चमौली जिले में अपना नाम रोशन तो किया ही है लेकिन साथ ही साथ अपने मायके से लेकर अपने सस्राल तक का भी नाम काफी उंचा कर दिया है रेपोर्ट देखिए खास लवीन सिंगर साथ सोनी नेगी पुणिर और मेरा मायका है चमौली जिले के महन खाल के निकट गाउं ताली में और मेरा सस्राल है चमौली जिले के ही गोचर के सिरन गाउं में है तो मेरी कविताएं लिखने का सफर बच्वन से ही सुरू हो गया था तो मैंने धीरे-धीरे अपनी बहुत सारी रचनाएं लिखी है और वो मेरा प्रयास आज तक जारी है लेकिन अभी तक मेरी रचनाएं बंद पन्नों में ही छिपी हुई है तो मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ और अपनी रचनाओं को भी आगे तक ले जाना चाहती हूँ जो लिखने की एक कला है लिखना बहुत बड़ी बात नहीं है लेकिन जो छोटी सी चीज होती है वो बहुत बड़ी बात बन जाती है जब हम उसे एक कला के नजरे से देखते हैं तो मेरी इन रचनाओं को प्रोतसाइथ कीजिएगा तो मेरी ये कुछ रचनाए है, आसा है कि आपको पसंद आएंगी तन भी तुम्हारा सही है, मन भी तुम्हारा सही है फिर भी आलस करना ये तो अच्छी बात नहीं ये तो अच्छी बात नहीं, किसी को दुखी कर, किसी को दुखी कर, खुद सुकून से रहना, ये तो अच्छी बात नहीं, ये तो अच्छी बात नहीं, किसी भूके खा, निवाला छीन कर, खुद खाना, ये तो अच्छी बात नहीं, ये तो अच्छी बात नहीं, मैं सोहनी नेगी पुंडिर और मेरा माइका है चमोली जिल्य के महन खाल के निकट गाउं स्ताली में और मेरा सुसराल है चमोली जिल्य के ही गौचर के सिरण गाउं में है तो मेरी कविताएं लिखने का सफर बच्वन से ही सुरू हो गया था तो मैंने धीरे-धीरे अपनी बहुत सारी रचनाएं लिखी है और वो मेरा प्रयास आज तक जारी है लेकिन अभी तक मेरी रचनाएं बंद पन्नों में ही छिपी हुई है तो मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ और अपनी रचनाओं को भी आगे तक ले जाना चाहती हूँ जो लिखने की एक कला है लिखना बहुत बड़ी बात नहीं है लेकिन जो छोटी सी चीज होती है वो बहुत बड़ी बात बन जाती है जब हम उसे एक कला की नजरे से देखते हैं तो मेरी इन रचनाओं को प्रोथ साहित कीजिएगा तो मेरी ये कुछ रचनाएं है आसा है कि आपको पसंदाएंगी